हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक बहुत ही सॉलिड ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में एंड इस प्रकार की खबर आ सकती है, ठीक है। इससे रिलेटेड एक अंदाज़ा भी थोड़ा बहुत मैंने आप लोगों को ज़रूर दिया था। तो पूरा हम लोग शुरू से लेके अंत तक क्या-क्या चीज़ें अभी तक यहाँ पे हुई है वो सारा ए टू जेड प्रोग्राम मैं आप लोगों को यहाँ पे बताऊंगा, तो ही आपको जाके असली जो मतलब बोलते हैं ना जो चीज़ हो रही है उसके पीछे का असली रीज़न पता चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो देखिए खबर है टाटा ग्रुप के बारे में, ठीक है, एंड TCS के बारे में। बट सिर्फ अगर आप डायरेक्टली TCS के ऊपर जाओगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा कि एग्जैक्टली ऐसा क्यों हो रहा है करके। सो टाटा ग्रुप की अगर मैं बात करूँ तो टाटा ग्रुप की सबसे बड़ी कंपनी आप सभी लोगों को पता है जो कि है टाटा सन्स, ठीक है। अगर आपके पास टाटा टन्स, टाटा सन्स के अगर शेयर्स आ, आ गए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा, तो आप टाटा ग्रुप के मालिक बन सकते हो। बट ऐसा तो हो नहीं सकता बिकॉज इन्होंने सब कुछ इसकी जो ओनरशिप है वो ट्रस्ट के पास यहाँ पे करके रखी हुई है। फिर भी टाटा सन्स क्यों ज़्यादा हम लोगों को चर्चे में देखने को मिलती है हाल ही में ही? यस, ये कंपनी अपना ipo ला सकती है, इसकी काफ़ी ज़्यादा चर्चा यहाँ पे हुई थी, ठीक है। पचपन हज़ार करोड़ का ipo हो सकता है, हमारे देश का सबसे बड़ा ipo हो सकता है, इसकी चर्चा काफ़ी ज़्यादा हम लोग को होते हुए देखने को मिली थी। पर बाद में हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया कि एक और खबर यहाँ पे सामने आ गई कि टाटा सन्स शायद से ipo नहीं लाएगी करके, ऐसी भी खबर सामने आ गई। और इसके पीछे का रीज़न ये था कि कंपनी शायद से कोई दूसरा ऑप्शन अवेलेबल है क्या कि आरबीआई की जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है, नॉर्म्स है, उसको कंप्लाई करने से रिलेटेड, तो उससे रिलेटेड वो थोड़ी सी क्या कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, छानबीन कर रहे हैं, ठीक है, वो चीज़ चेक करने की वो कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं। सो, अभी ऐसा क्यों यहाँ पे कर रहे थे, जैसे मैंने बीच में भी कहा था कि ये सौ साल पुरानी एनबीएफसी हम लोग को देखने को मिल जाती है और अभी ipo लाने के लिए क्यों मतलब ऐसी खबरें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही थी। एंड बाद में कह रहे थे नहीं हम कोई दूसरा ऑप्शन है तो वो भी देखने की कोशिश करेंगे। तो ऐसा क्या है, आरबीआई के रूल्स क्या है, क्या प्रॉब्लम क्या है? तो दोस्तों जैसे आपको बताया कि जो ये टाटा सन्स है ये क्या है, सीआईसी है। सीआईसी बोले तो कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी, ठीक है। अभी कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी मतलब क्या, ठीक है ये तो बोल दिया मैंने। इसका बेसिक डेफिनेशन अगर हम लोग यहाँ पे देखें, बेसिक डेफिनेशन, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी एक ऐसी एनबीएफसी हम लोग को देखने को मिल जाती है जो कि आरबीआई के साथ रजिस्टर रहती है, ठीक है। और ये जो कंपनी है उसका असेट साइज है वो सौ करोड़ या उससे ज़्यादा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये जो कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी होती है सीआईसी, ठीक है, इनके जो शेयर्स है आप यहाँ पे देख सकते हो, ये यूजुअली होल्डिंग टाइप की कंपनी हम लोग को देखने को मिल जाए। अलग अलग ग्रुप रहते हैं ना, उनके होल्डिंग टाइप की कंपनी रहती है, but not for a trading and also do not carry any other financial activity. मतलब इसमें कुछ एक्टिविटीज़ भी नहीं होती है, ट्रेडिंग भी नहीं होता है। तो इस प्रकार की कंपनीज हम लोग को कौन से डेफिनेशन में फिट होते हुए देखने को मिल जाती है, सीआईसी के डेफिनेशन में, कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी। और यहाँ पे अगर देखा गया तो आरबीआई ने रिसेंटली यहाँ पे क्या किया था कि पंद्रह एनबीएफसी के नाम यहाँ पे जारी किए थे, जो कि अपर लेयर में हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है। और उसी पंद्रह कंपनी की अगर आप लोग लिस्ट यहाँ पे देखोगे, आपको एलआईसी देखने को मिल जाएगा, बजाज फाइनेंस भी देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, श्रीराम फाइनेंस भी देखने को मिलेगा। बट आप यहाँ पे टाइप देख सकते हो, ये डिपॉजिट टेकिंग है, ये भी डिपॉजिट टेकिंग है, ठीक है। देन आपको श्रीराम फाइनेंस भी डिपॉजिट टेकिंग देखने को मिल जाएगी। और इनमें से काफ़ी सारी कंपनी हम लोग को शेयर मार्केट में भी देखने को मिल जाती है। बट एक ऐसी कंपनी है जो कि नंबर फोर पे आती है, वो है tata sons. बट क्या लिखा है देखिए, सीआईसी है, कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी, मतलब असेट सौ करोड़ से ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं। एंड प्लस यहाँ पे कोई ट्रेडिंग एक्टिविटी भी नहीं होती है, शेयर मार्केट में भी ये नहीं है। सो, होता क्या है कि अगर आप यहाँ पे सीआईसी कैटेगरी में आ जाते हो, कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी में आ जाते हो, तो आरबीआई के हेवी गाइडलाइंस रहते हैं, काफ़ी हेवी गाइडलाइंस रहते हैं, वो आपको कंप्लाई करने पड़ेंगे। जो आईएफएल फाइनेंस का जो इशू हुआ था ना, एनबीएफसी का, वो कोलैप्स हुई थी, उसके बाद काफ़ी सारे रूल्स आरबीआई ने बदले थे, ठीक है। एंड उसके बाद उन्होंने कहा था भाई ये जो बड़े बड़े अपर लेयर के जो एनबीएफसी हम लोग को देखने को मिल जाते हैं ना, उनको ये बड़े बड़े रूल्स को यहाँ पे फॉलो एंड कंप्लाई यहाँ पे करना ही पड़ेगा। एंड tata sons की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो ये क्या है, सीआईसी है, कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी है। एंड उस हिसाब से अगर देखा गया तो आरबीआई का रूल यहाँ पे अगर देखा गया तो उनको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, मार्केट में इन मतलब इन चीज़ों को उनको यहाँ पे रूल को कंप्लाई करना पड़ेगा। अभी अगर इनको सीआईसी के रूल कंप्लाई नहीं करने, उनको कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी का टैग नहीं चाहिए, ठीक है, तो इनको क्या करना पड़ेगा, अलग अलग ऑप्शन यहाँ पे हो सकते हैं। उनमें से एक ऑप्शन ये भी था कि tata sons को क्या कर दो, लिस्ट करवा दो, ठीक है, शेयर मार्केट में लिस्ट हो गई तो ये टाइटल यहाँ पे हट जाएगा। ये एक वन ऑफ द ऑप्शन हम लोग को देखने को मिल रहा था। बट बाद में उन्होंने बोला था अरे नहीं नहीं नहीं, हम लोग यहाँ पे लिस्टिंग नहीं करेंगे, हम कोई और दूसरा ऑप्शन तलाश करने की कोशिश करेंगे। अभी दूसरा ऑप्शन अगर आपको तलाश करना है तो वो क्या हो सकता है, तो वो भी मैंने आप लोगों को बताया था कि इसके पीछे हम लोग को ये जो प्रॉब्लम है इसमें दो सॉल्यूशन और भी हम लोग को देखने को मिल जाती है। एक सॉल्यूशन ये है कि जो tata sons के ऊपर हम लोग को बोरोइंग देखने को यहाँ पे मिल रही है, ठीक है, उसको एकदम घटा दो, ठीक है, सौ करोड़ के नीचे लेके आ जाओ, ये एक one of the best option यहाँ पे रह सकता है। या फिर आपके पास जो भी सारी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है वो आप क्या कर दो, दूसरे कंपनी में ट्रांसफ़र कर दो, ठीक है, एक दूसरे सेपरेट कंपनी यहाँ पे बना दो, या फिर ऑलरेडी एग्जिस्टिंग अगर होगी तो वहाँ पे ट्रांसफ़र कर दो। ये दो ऑप्शन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे थे। किसकी बात हो रही है, tata sons की यहाँ पे बात हो रही है। इतना लंबा चौड़ा प्रवचन में क्यों बता रहा हूँ, आगे जाके आपको ये समझ में आएगा करके, ठीक है। एंड इसीलिए अभी आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे आप कि tata sons की अगर हम लोग बात करें, बहुत अच्छे से सुन लेना, tata sons के ऊपर बीस हज़ार करोड़ का क्या है, बोरोइंग है, मतलब कर्जा है करके। सो आप देख सकते हैं इफ मतलब tata sons अगर ये अपनी बोरोइंग को पे करके अगर इसको सौ करोड़ तक या फिर उसके नीचे लेके आता है, देन यहाँ पे हम कह सकते हैं कि tata sons जो आरबीआई का जो सीआईसी का जो रूल है, ठीक है, उसमें यहाँ पे नहीं आएगा। कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी जो उसके सामने लिखा हुआ है ना, वो यहाँ पे नहीं आएगा। सो एक ऑप्शन था कि लिस्ट करवा दो, ठीक है, तो सीआईसी का टैग यहाँ पे हट जाएगा। या फिर क्या कर दो, आपके ऊपर जो कर्जे की हम लोग को बातचीत यहाँ पे होते हुए देखने को मिले, उसको अगर आप सौ करोड़ के भी नीचे अगर लेकर आ जाओगे तो भी चलेगा, बट इनके ऊपर कितना कर्जा है, बीस हज़ार करोड़ का कर्जा है। तो बीस हज़ार करोड़ का कर्जा इनको पे करना है तो पैसा भी तो चाहिए ही। एंड इसीलिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे आज के दिन TCS की खबर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। मतलब आपने ये तो खबर सुनी ही होगी ना कि TCS में लगभग 9000 करोड़ की ब्लॉक डील होने वाली है, शेयर्स यहाँ पे बेचे जाने वाले हैं। और कौन बेचने वाला है? tata sons. तो tata sons के पास 9000 करोड़ चला जाएगा। तो ये one of the strong potential reason हो सकता है कि अपने 20,000 करोड़ की बोरोइंग कम करने के लिए TATA यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इस टेक्निक का इस्तेमाल यहाँ पे कर रहे हैं। शायद से वो ipo नहीं लाएंगे tata sons का, बीस हज़ार करोड़ का जुगाड़ करेंगे। एंड, एंड वैसे तो देखा गया इनके पास इतने सारे खुद के कंपनी के स्टेक देखने को मिल जाते हैं, तो मार्केट में वो बेच देंगे, block deal, bulk deal, Tata group के शेयर्स कौन नहीं खरीदना चाहेगा, डेफिनेटली खरीदेंगे। और इसीलिए खबर देखने को मिले कि 23.4 मिलियन नंबर ऑफ शेयर्स हम लोग को tata sons अपने बेचते हुए देखने को मिलेगा TCS के, एंड उसके चलते 9000 करोड़ वो क्या कर सकते हैं, जुटा सकते हैं करके। एंड इसीलिए आप देख सकते हैं अभी यहाँ पे यही बातचीत हो रही है कि Tata Sons to sell the TCS shares worth of rupees nine thousand crore, fine, but क्या ये इसीलिए किया जा रहा है ताकि अपना मेगा ipo को वो डॉच कर सके, शायद मतलब डॉच कर सके मतलब नहीं लाना चाहते करके, क्योंकि अगर उन्होंने बीस हज़ार करोड़ जुटा लिए टाटा ग्रुप ने, ठीक है, तो फिर मैटर ही खत्म हो गया। तो वो बोरोइंग को यहाँ पे नीचे लेके आएंगे सौ करोड़ के नीचे, दैट्स इट. फिर वो सीआईसी के रूल में नहीं आएंगे, तो फिर आपको वो हायर लेवल के क्या करना पड़ेगा, अपर लेयर के एनबीएफसी नहीं रहेगी, रूल्स रेगुलेशन को कंप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यही one of the strongest reason हम लोग को देखने को मिल रहा है, जो कि आप देख सकते हो the fund raise could be the part of an exercise by the Tata Group to avoid Tata Sons IPO under the RBI rule which mandate all upper layer NBFC from getting listed on stock exchange. तो फिर उनको लिस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। एंड जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि अगर दो ही ऑप्शन है कि कर्जा जो है उसको रीपे कर दो, या फिर जो अपना ओवरऑल जो परफॉर्मेंस हम लोग को जो देखने को यहाँ पे मिल जाता है एज अ होल्डिंग अगर हम लोग बात करें तो उसको यहाँ पे क्या कर दो, अदर एंटिटी में यहाँ पे ट्रांसफर कर दो। तो इन दोनों ऑप्शन में से एक कोई ऑप्शन अगर करेंगे तो क्या हो जाएगी, वो हम लोगों को डी रजिस्टर होते हुए देखने को मिलेंगे as a C I C and upper layer N B F C. तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि कोई भी लिस्टिंग की ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ेगी। तो ये सबसे एक्चुअल मेजर रीज़न है, इसके चलते tata sons क्या कर रहे हैं, TCS के शेयर हम लोग को बिकवाली करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो ये ओरिजिनल खबर आप लोगों को यहाँ पे पता होनी चाहिए, जिनको नहीं पता है वो कुछ भी ख-, कारण आप लोगों को फेंक देंगे, तो ये इससे आप लोगों ने यहाँ पे बचना है। अभी प्रॉब्लम क्या होता है, स्टेक बेचेंगे क्या चिंता का विषय है? नहीं, ब्लॉक डील है। हाँ, बुरा क्या लगेगा कि भाई इतना बड़ा माल बेचेंगे तो खरीदने वाला तो सामने बोलेगा भाई डिस्काउंट तो दे दे। तो बताया जा रहा है कि चार हज़ार रुपये के और हिसाब से फोर जीरो जीरो वन, चार हज़ार रुपया एक, मतलब फो-, फोर थाउजेंड वन पे हम लोग को एक डील होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। रिपोर्ट के जरिए खबर फिलहाल तो सामने आते हुए देखने को मिल रही है। और जैसे ही खबर सामने आ गई, TCS का शेयर टॉप लेवल से हम लोग को लगभग पौने दो परसेंट गिरते हुए देखने को मिला। ठीक है, आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, TCS ने अपना fifty two week high and all time high लगा दिया फोर टू फाइव कितना? Four two five four point seven five. And उसके बाद आप देख सकते हो वहाँ से ज़बरदस्त गिरा है। एंड फिलहाल बोला जा रहा है कि भाई TCS की चलो फोर जीरो जीरो वन पे हम लोग आपको यहाँ पे शेयर देंगे करके, ठीक है। तो खरीदने वाले तो बहुत रहेंगे, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट अगर मैं इसको कैलकुलेट कर लूँ फोर जीरो जीरो वन के हिसाब से, मतलब चार हज़ार ही पकड़ लो, ऊपर का वन फोर्टी फोर को पकड़ लो तो वन फोर्टी थ्री पकड़ लो, ठीक है, multiply by hundred and divide by four one double four, तो कितने का डिस्काउंट है? लगभग लगभग साढ़े तीन परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। सो उसी प्राइस के आसपास, मतलब फोर जीरो जीरो वन के थोड़ा बहुत आसपास आप लोगों को TCS का शेयर एडजस्ट होते हुए देखने को मिल सकता है। एंड इसी चीज़ के चलते TCS के शेयर में हम लोग को आखिरी घंटे में ज़बरदस्त गिरावट देखने को यहाँ पे मिली थी। तो ये एक one of the strong possible reason हो सकता है कि बीस हज़ार करोड़ के बॉरोइंग के चलते नौ हज़ार करोड़ तो TCS के थ्रू यहाँ पे वो कलेक्ट करते हुए देखने को मिलेंगे। अभी बैलेंस शीट पीएनएल हम लोग यहाँ पे TCS की नहीं कवर करेंगे, अननेसेसरी टाइम पास नहीं करना है। पंद्रह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखा गया, कोई दिक्कत की बात नहीं, बहुत है इनके पास, सेवेंटी टू परसेंट प्रमोटर है, F I S D S भी बचा कुछ अगर आप देखोगे तो बीस बाईस परसेंट होने के पास है, पब्लिक के पास केवल पाँच परसेंट की होल्डिंग देखने को मिल रही है। सो इसी चीज़ के चलते TCS रडार के ऊपर रहने वाला है। बट बिटवीन द लाइन्स एक और पॉइंट आप लोगों को ट्रिगर होना चाहिए, कौन सा, कि अगर ये खबर इसी से रिलेटेड सच है कि tata sons अपना बीस हज़ार करोड़ की बोरोइंग को रीपे करना चाहता है, तो चलिए नौ हज़ार करोड़ तो आपको मिल गए, दस हज़ार करोड़ पकड़ लो, बाकी बचा हुआ दस ग्यारह हज़ार करोड़ कहाँ से लाएंगे? आइदर वो कैश के थ्रू यहाँ पे पे करेंगे या फिर आप कह सकते हैं रीड बिटवीन द लाइन्स में और क्या सकता है कि माइट भी tata sons के और अगर किधर होल्डिंग होगी तो वो भी वो क्या कर सकते हैं, रियलाइज़ करवा सकते हैं, बिकवा सकते हैं। तो ये भी खबर भविष्य में अगर आ गई तो कोई शॉकिंग बात नहीं होगी, तो ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। सो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को समझ में आया होगा कि जैसे कि आपको बताया था कि इस रास्ते अगर टाटा ग्रुप अगर चला जाता है तो अपने बोरोइंग को कम करने के लिए जाएगा तो उनको कोई ना कोई अपना स्टेक यहाँ पे बेचना पड़ सकता है एंड वही चीज़ें हम लोग को सच होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो आशा करता हूँ पूरा ए टू जेड अभी तक क्या यहाँ पे हुआ था वो दस मिनट में आपको पूरा कहानी समझ में आया होगा। तो आप चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।